हालो फ्रेंट्स मेरा नाम प्रग्या सिंग है कम्पूटर सेंस लेक्टर स्रीज में मैं आप सब का फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ HTML लेक्टर स्रीज हम देख रहे थे HTML में आये कुछ नया सिखते हैं और अपने website development की तरफ आगे बढ़ते हैं आज हम फ्रेंट्स सिखने जा रहे हैं लिस्ट बनाना यादि आपको अपने वेबपेच में कोई लिस्ट बनानी हो तो कैसे बना सकते हैं इसमें यहाँ पर देखिए मैंने एक फ्लार्स की लिस्ट बना रखिए इसमें यहाँ तीन फ्लार है जब लिस्ट बनाacher है जब हम बेसिकली र banner Him आते हैं लिस्ट में कोई ना कोई नंवर देते हैं जैसे बन मैं आपको दिखा चाहि भाएं ज़िए Review row, lotus and sunflower इसमें थो तरीके के रिस्ट बदा सकता हूँ एक लिस्ट सभिस्ट सकते हैं जिसमें यह बिस्ट अवर 123 या फिर 123 की जगह चिंवापे में A, B, C, D इस तरीके से कहए बिस्ट के पलओ कोई भी सोप्शन दे सकता हूँ या रोमा लेटरस में 1234 लिख सकते हूं या ABCD इस तरीके से लिख सकते हूं तो इस तरीके की लिस्ट मेरी कहलाती है order list जिसको मैंने proper order में लिखा हुआ यानि series लगा कर लिखा हुआ ठीक है series कोई सी भी हो चकते ABCD या 1234 की या अगर कोई सी भी दूसरी प्रकार की list होती है unorder list unorder list में कौन सी होती इसमें कोई series ने लिखी होती कोई चिन बने होती है for example यहाँ पर डेखिए जैसे कि यह क्या है बुलेट के sign है तो suppose बुलेट के sign हो गई है या अन्न कोई सा भी suppose यह circle का sign हो गया इस तरीके से कोई भी sign यदि आपको दिख रहे है तो इस तरीके की list के लाती unorder list तो दो प्रकार की list हमारे HTML में यूस होती है एक बनती order list और एक बनती unorder list तो आईए देखते हैं किस तरीके से order and unorder list बनती है तो order and unorder list देखने के लिए हमको अपने notpad पे आना होगा आप जो भी editor यूस करें notpad प्लस प्लस या notpad आप उस पर आईए तिक है आपको यहाँ पे new ले ली थी फाइल को में एक new tab ले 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 थी हूं मैंने अपनी html की formatting है वह पहले से लिखके रखी हुई है तो क्योंना मैं इसको फटाफ़ चंट्रोल सी के दारा copy करती हूं और अपने new notpad में paste कर देती हूं ताकि मेरा काम फटाफ़ हो जाए सबसे पहली formal key title है को मैंたい Styles लिक देती हूं Title में 床पे List लिक देती हूं अब onze body tag के अंदर मैं अपनी list तयार करती हूं मैं आपको list बनाना सिखा रही थी तो लिस्ट बनाने के लिए सबसे पहले देखिए हमें li doing work में cooking on dus में इस प्रकार बनाती हैara pole flowers लिख दिया, then यहां पे double column लगाए थे मैंने और उसके बाद h1 tag को मैंने close कर दिया, अब मैं इसको save कर देती हूँ, save करने के बाद, save कर देती हूँ, हाँ, यहार मुझे name देना होगा, name में list.html नाम दे देती हूँ, save is type में, मैं यहां पे all type कर देती हूँ, आपके system में हो सकता है all file भी option आसकता है, all file यहां all type आप करके हो, save कर दीजी से मैंने अभी कर दिया, अब मैं सबसे पहले इसका output देख लेती हूँ, output हम देखते हुए चलते हैं सबका, यह मुझे अभी पुरान output दिखा रहा है, सेम उसी तरीके से output देखते हैं, मैंने जैसे कि आपको देखना सिख रहा है, इंडेक्स के दौरा ठीक है, आप इसमें, जो भी आपने folder बना है, सिफ और सिफ और महा के नाम तक आप इसको select करना, इस तरीके से आपको पूरा इंडेक्स दिख जाएगा, और इंडेक्स में मैंने किस नाम से बना है, list.estiment मुझे भी यहां पर नहीं दिख रहा है, अहां दिख रहा है, list.estiment नाम से मुझे यहां पर दिख रहा है, मैं से right-click करती हूँ, और open in new tab करती हूँ, तो मैं यहां पर लगाती हूँ U tag, और U tag-of-lars के बाद में, close कर देती हूँ, आपको मैं tag starting and close-in करना बताया था, कि जिस क्रम में हम tag use करते हूँ, उसको उल्टे क्रम में हम इनको बंद करते हूँ, चलते हूँ, तो H1 tag मैंने पहले उस किया था, तो U tag use किया था, तो बंद किया था, तो U को पहले बंद किया, तो H1 को close किया हूँ, और मैं इसको Ctrl S के साहे था, सेफ कर देती हूँ, और क्यों ना बैटर है कि मैं मिनिमाइज कर देती हूँ, ताकि मुझे प्रॉपर आउटपुट साथ साथ दिखते चले जा है, यह देखिए, फ्लास के लीचे अंडर लाइन आ जोकी, जैसे मैंने रिफ्रेश किया था, अब चलिए मैं लिस्ट बनाना आपको सिखाते हूँ, लिस्ट बनाने के लिए, सबसे पहले आपको, यह फाइंड आट करना पड़ेगा, आपको कॉंसे लिस्ट बनानी, आपको और लिस्ट बनानी है या अन और लिस्ट बनानी है, तो मैंने आपको दोनों की प्रकार बिता दे है, कि और अन और लिस्ट कैसे होती है, तो सबसे पहले हम बनाना चाहते है order list ठीक है तो order list बनाने के लिए सबसे पहले आपको tag लिखना होता है o l आपको angular bracket के अंदर क्या लिखना होगा o l ठीक है o l के बाद फिर आप next line पर आए और next line पर आने के बार अब लिखिया मैं आपको पहले ही बटा चुकि ओधो जरूरी नहीं होता है यह कि आप नेक्स लाइन में लिख सायों लेकिन सेम लाइन में लिखो तो किच्ड़ी बन जाएगी इसलिए में नेक्स्ट लाइन में ठीक है जब भी आपको लिस्ट बनाती हूं सबसे पहले आपको पताना होता है कि आपको किस प्रकार की लिस्ट बनानी तो मैं अभी कौनसे लिस्ट बनाना चाहती हूं और लिस्ट जिसमें मेरे या तो 1,2,3,4 हो या A,B,C,2 हो इस तरीके स रोस, लोटस, सनफ्लाइर यह लिस्ट बनने जा रही है तो जित्ती भी लिस्ट में जित्ते भी आइटम होगे या या जित्ती भी चीज़ें होंगी आप इंक्लूट करोगे वह सारी के सारी चीज़े आएच लाइक के अंदर जैसे रोस लोटस लिस्ट लाइटम इमें लिखा आपने लिखना है आपको लिखना है आपको लिखना है आपको लिखना है आपको लिखना है रोस देन आपने लिखना को लोस कर दिया ठीक है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि रोस लिस्ट का मतलब लिस्ट का पहला आइटम हमें लिखते है तो वो क्या ह वारा मैंने सेव किया है रफ्रेश करती हो अट्पूट में देखी विए रोज दिख रहा है अब रोज के बार मुझे आप क्या करना है नमबर 2 पर आना यानि सेकंड नमबर का फ्लार लिखना है तो उसके लिए एंटर करूंगी और जितने भी नमबर के मुझे आईटम अब उसके लिखना होगा ठीक है तो li tag लगा है मिने और li tag के बार मैंने second flower का नाम लिख दिया और li tag को मैंने close कर दिया safe करके देखती हूं और यहां पे refresh करके देखती हूं कि Fach cansa दिख रहा है बिल्कुर दिख रहा है वापको Lotus सेम इसी तरहिके से lipsで थिकना है तो मैंने li text लगाया लेद लेकाने के बार मैंने links लेकाने के बार मैंने primo house मिल चुकी है थर्ड नंबर का अपनी लिस्ट का इटम मिल चुका है that is a sunfloor ठीक है तो इस तरही किसे आप लिस्ट बना सकते हैं लिस्ट बनाने के लिए मैंने इसको सबसे पहले क्या बताए उसको सबसे पहले आपको पताना पड़ेगा आपको इसके पार सपोस्ट कुछ भी नहीं लिखना कोई भी लिस्ट में कोई भी आइटम कोई भी मेंबर इंक्लूट नहीं करना है तो आप अपनी ओर लिस्ट को क्लोज कर दीजिए ठीक है? //ol //ol के दार आपने अपनी ओर लिस्ट क्लोज कर दीए इस तरीके से आप ओर लिस्ट अपनी बना सकते हैं ठीक है? आपको //ol बंद करने से आपको और लिस्ट में कुछ चेंजिस नहीं मिलेंगे लेकिन यह एक स्टेंडर है जिसके दौर आपने ओर लिस्ट को चालो किया तो ओर ल को आपको प्लूज भी करना होगा तो आपको इस तरीके से complete output देख रहा है सेम जिस तरीके से आपने यह order list बनाई है ऐसे यह आप unorder list भी बना सकते हैं unorder list के लिए आपको कुछ विशेश काम नहीं करना है unorder list के लिए आपको जहां आपने ol लिखा था उसके बदले आपको क्या लिख देना तो देखें मैं यहापको लिखके बठा रहेती हूं यह or लिखा है इसकी जगह मैंने यहापे कर दिया यहापे मैंने ol क्लोस किया है यहापे भी मैं ul को क्लोस कर देती हूं और अपना program शेफ करती हूं और आप output देखी कर जहांसे 1 2 3 4 जो है वह आपके unorder list में झाल झाल